नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से हाजिर हूं मैं एक नए Palm की वीडियो के साथ आपके अपने ही चैनल GO vlogs पे। देखिए, जब भी हमने किसी हथेली का अगर एनालिसिस करते हैं तो आप सभी लोग जानते हैं कि चाहे आप जन्म पत्री दिखाओ, चाहे आप हथेली दिखाओ, मुख्य रूप से क्या होता है कि जो हमारे ये ग्रह होते हैं ना, नवग्रह जिनको कहते हैं, उन्हीं का प्रभाव ज़्यादातर या पूर्ण रूप से कहें तो हमारे जीवन पे पड़ता है। अब रेखाएं क्या होती हैं? रेखाएं वो चीज़ होती हैं कि जो हमारा दिमाग सोचता है उसी की जो है ये प्रतिरूप होती है रेखाएं, वो हमारी हथेलियों में दिखाई दे देती है। हमारा समय कैसा रहेगा, आने वाला हम कितने पैसे अपने जीवन में जोड़ेंगे, दाम्पत्य सुख कैसा मिलेगा, उसका जो आंकलन है ना वो रेखाओं के साथ साथ ग्रहों की स्थिति देख के किया जाता है। कई बार क्या होते हैं, हथेलियों में विभिन्न प्रकार के चिन्ह बनते हैं। ज़्यादातर ऐसे चिन्ह भी बनते हैं जिनका कोई मतलब नहीं होता, या ऐसी रेखाएं भी होती हैं जिनको कोई मतलब नहीं होता, तो उन रेखाओं को पढ़ने, उन चिन्हों को पढ़ने का मतलब नहीं होता है। ये चीज़ देखनी अनिवार्य होती है कि जो रेखा निकल रही है वो किस ग्रह से निकल रही है और उस ग्रह का उस रेखा पे क्या प्रभाव पड़ता है। तो इसी से हम जो है एक सटीक एनालिसिस कर सकते हैं। केवल अगर हम रेखाओं को देखें तो रेखाओं से हम बोल तो लेंगे, सटीक एनालिसिस तो कर लेंगे, पर जीवन में वो प्रभाव दिखाई नहीं देगा। जो एक जो है, अब जैसे हम इस हथेली में देखते हैं, देखिए वैसे भी आपने देखा होगा कि हर व्यक्ति की हथेली में धन की रेखा अलग-अलग स्थानों से जाती है, अलग-अलग रेखाओं और पर्वतों से मिलकर बनी होती है। अगर प्रस्तुत हथेली हम देखते हैं तो प्रस्तुत हथेली में ये जीवन रेखा है, ये मस्तिष्क रेखा है, ये हृदय रेखा है और एक सुंदर सी जो है भाग्य रेखा दिखाई दे रही है। ये एक एम आकृति बना रही है, पूर्ण रूप से बहुत सुंदर आकृति है, एम आकृति बनाती हुई नजर आ रही है। ये संकेत करती है कि ये जो जातक है ना, ये 35 से 55 वर्ष की आयु तक अच्छा खासा धन कमाएंगे। इस आकृति का, इस रेखा का ये भी मतलब होता है कि विवाह के बाद आपके जीवन में धन का आगमन बड़ी तेजी से हुआ होगा। लेकिन आप देखो वर्तमान में थोड़ा देखने की कोशिश आप करिएगा, ये इनकी जो हृदय रेखा है और ये इनकी जो है भाग्य रेखा है और इनकी हृदय रेखा को यहाँ पे बहुत सारे जो है रेखाएं काटती हुई आपको नजर आ रही होंगी। बहुत सारी रेखाएं काट रही है, वो भी किस पर्वत पे, किस ग्रह पे, शनि के ग्रह पे। ये शनि का, ये मिडिल फिंगर है, इसके नीचे के भाग को हम शनि कहते हैं। ये शनि का ग्रह माना जाता है। रेखाएं काट रहे हैं तो वर्तमान में इस Dhan rekha का पूरा फायदा इनको नहीं मिल पा रहा होगा। कुछ ना कुछ अड़चने आ जाती हैं ऐसे रेखाओं के आने से। चाहे आप व्यवसाय कर रहे हो, चाहे आप नौकरी कर रहे हो, उसमें थोड़ा सा अड़चन आ जाती है। अगर धन आता भी है तो व्यक्ति के पास पूर्ण रूप से बच नहीं पाता है, या व्यवसाय इस तरह से नहीं चल पाता है कि व्यक्ति के पास पूर्ण रूप से धन आ जाए। Dhan rekha तो अपना पूरा प्रभाव दे रही है, मगर बीच में क्या है, अड़चने हैं। तो किस ग्रह का प्रभाव पड़ रहा है? हमारी हथेली में प्रभाव पड़ रहा है शनि का। और शनि का जब प्रभाव पड़ता है तो बहुत सारी अड़चने जो है पैदा कर लेती है। मैं बहुत सुंदर उपाय आपको दूंगा, आपसे अनुरोध है उस उपाय को आप जरूर करिएगा। दूसरा, अगर ये आकृति को हम देखते हैं तो ये आकृति क्या दर्शा रही है कि आपका जीवन में पुरातन से लेके जो जीवन आपका चला आ रहा है, पुरातन माने पहले जन्म से ले भी लेके भगवान शिव और माँ पार्वती का विशेष आशीष आपको प्राप्त होगा और रहा होगा। ये आकृति बता रही है आप बहुत ज़्यादा बुद्धिमान भी होंगे। आप जिस किसी भी कार्य को अपना हस्तक्षेप करते हैं ना, उसे सफल बनाकर ही पूर्ण करते हैं। बिजनेस में होंगे तो बहुत अच्छे पार्टनर होंगे, दोस्तों और रिश्तेदारों के प्रति ईमानदार होंगे और दोस्तों के लिए बहुत खास होते हो आप लोग। ऐसे लोग जिस व्यक्ति के साथ जुड़ते हैं उसकी भी किस्मत चमक जाती है। और अगर हम हथेली में बात करते हैं तो शुक्र को और गुरु को धन का कारक माना गया है। शुक्र अगर इस तरह से सुंदर अवस्था में हो, विकसित अवस्था में हो, जैसे इस हथेली में आप देख रहे हैं, सुंदर भी है, विकसित भी है, तो और गुरु जो है इस तरह से पुष्ट अवस्था में है, तो शुक्र हमें विलासिता देता है इस तरह से हो, गुरु हमें धन देता है। और इन दोनों का जब कॉम्बिनेशन हो जाता है तो हमारे जीवन में आराम और पैसा मिलता है। बहुत सुंदर है इनका जो है जीवन काल, इनके ग्रह।
और सूर्य हमारे कामों को विस्तार देता है। और सूर्य रेखा अगर इस तरह से हो तो यकीन मानिएगा व्यक्ति को राजा बना लेती है। मगर तब अभी अगर पहले तो 35 से 55 तक, मगर इस तरह से जो है ये रेखा घेर रही है, इसको काट रही है, एक स्तंभ को कम कर रही है, उसका महत्व को कम कर रही है, तो विस्तार कब होगा? ठीक चालीसवें साल में। राजा जैसी जीवन जो है कब जीने बैठ जाओगे? चालीसवें साल में, क्योंकि ये गद्दी दिलाती है। और गद्दी के साथ क्या देता है? ये रेखा अपने आप में देखो और कोई रेखा हो ना हो, और ग्रह का कैसा भी प्रभाव हो, ये आकृति जो एम की आकृति है, ये इसमें सभी कुछ है, सारी रेखाओं का इसमें निचोड़ है। और ये जो है अपने आप में बहुत पावरफुल रेखाएं हैं। कोई रेखा कोई चिन्ह हो ना हो, ये है ना आपके जीवन में। और इस तरह से आपके ग्रह नक्षत्र पूर्ण रूप से उठे हुए हैं। ये थोड़ी यहाँ पे अडंगा है, तो दो वर्ष में जो है, दो वर्ष तक थोड़ा सा अड़चन पैदा कर रही है। चालीसवें वर्ष से या इकतालीसवें वर्ष से देखिएगा ये आपको राजा बना लेगी, बहुत मेहनत करवाएगी, भले ही संघर्ष करवाएगी जीवन में, मगर निरंतर उन्नति, घर का सुख, मकान का सुख जिसे कहते हैं, मकान का सुख, वाहन का सुख और धन का सुख। और ऐसे लोगों का विस्तार भी करवाती है ये, मान सम्मान प्रतिष्ठा यश और विस्तार देती है काम को। सूर्य आपका बहुत बुलंद है, बृहस्पति आपका बहुत बुलंद है, शुक्र आपका बहुत बुलंद है। वर्तमान में क्या कह रहा शुक्र? आप लग्जरी की तरफ बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट हैं और सोच भी बहुत ज़्यादा रहे हैं, हल्का मानसिक प्रभाव भी पड़ रहा है। क्यों? क्योंकि शनि पे जो है इस तरह की रेखाएं हैं, तो शनि पे थोड़ा अड़चन आने की वजह से शुक्र भी युक्ति बना रहा है, तो ये थोड़ा मानसिक परेशानी दे रहा है। वर्तमान में हल्के रूप में चिंता भी कर रहे हैं, सोच भी रहे हैं, बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा कठिनाइयों के बाद भी उस रूप में जो है बच नहीं पा रहा है, थोड़ा सा अभाव स्थिति में है, हल्का कन्फ्यूजन की स्थिति भी बनी हुई है, जबकि नहीं होनी चाहिए, सब कुछ ठीक है, फिर भी हल्के रूप में है। समझने की कोशिश करें आप अपने हाथ हथेली को, छोटे मोटे चिन्हों को मत देखिए, जो बड़े और जो रियल में प्रभाव डाल रहे हैं आपके जीवन में, उन चिन्हों को देखिए, उन रेखाओं को देखिए, अपने हाथ का कलर देखिएगा। बहुत खूबसूरत कलर है आपकी हथेली का, बहुत बिरले हाथों में ऐसा कलर देखने को मिल जाता है, एकदम तेज लिए हुई है। ऐसे लोगों के जीवन में संघर्ष बहुत ज़्यादा रहता है, मेहनत बहुत ज़्यादा करते हैं, अपने काम के प्रति ये लोग जुझारूपन रखते हैं, पर साथ में क्या होता है कि जीवन का पूरा लुत्फ उठाते हैं और ऐसा जो कलर होता है धन धान्य से संपूर्ण रखता है।
जीवन की हर परिस्थिति में ऐसे व्यक्ति जो है हंस हंस के झेल सकता है उसको। और अगर आप देखोगे आपकी हथेली में कहीं ना कहीं जो है एक मंगल की रेखा भी दिखाई दे रही है, बहुत सुंदर। इसे धन की रेखा भी कहते हैं। ये धन भी देती है, ये जमीन जायदाद से धन देती है, नाव बोट से धन देती है, लकड़ी के काम से धन देती है। शानदार है, इंगित कर रही है कि व्यक्ति अत्यंत प्रतिभाशाली और तीव्र बुद्धि के होंगे। सोचने और समझने की शक्ति आप में विशेष रूप से पाई जाती है। जीवन में जो निर्णय एक बार लेते हैं उसे अंत तक निभाने का सामर्थ्य भी रखते हैं। और आप में एक विशेष गुण और भी है, आप जैसे जातक जीवन में एक उद्देश्य लेकर आगे बढ़ते हैं और जब तक उस लक्ष्य की प्राप्ति नहीं हो जाती तब तक विश्राम नहीं करते हैं, खोज करते हैं उसके बारे में। और अगर हम इस हथेली को बहुत सुंदर से देखें, इस मंगल रेखा को, तो आप देख रहे होंगे यहाँ पे थोड़ा वर्ग के आकार के भी बन रहे, भले ही हथेली में साफ फोटो नहीं आई है। अपने घर का सुख अपनी कमाई से या पैतृक संपत्ति जरूर मिलेगी, बहुत जरूर मिलेगी, हंड्रेड परसेंट है आपका घर का सुख मिलेगा, ठीक है ना, जरूर मिलेगी। और देखिएगा, अंगूठा देखिएगा आप अपना, इस तरह का अंगूठा है और इसमें जो है एक बहुत शानदार जो है दोनों पर्वों के बीच जो है इस तरह से बनता हुआ नजर आ रहा है। अभी पूरा नहीं बना है, पूरा नहीं बना है पर लक्षण पूरा लिए हुए है। ये इस तरह से आंखनुमा चिन्ह बन रहा है। हर किसी की हथेली में नहीं बनता है पर ज़्यादातर लोगों के बनता है, और जिस भी हथेली में बनता है बड़ा सौभाग्यशाली हथेली वो होती है। बहुत सुखी होता है वो व्यक्ति, बहुत सुख भोगता है जीवन काल में। कठिनाइयां भी आती हैं मगर सुख भी बहुत ज़्यादा भोगता है। ऐसे लोगों को खुद की मेहनत के पैसों का खुद का घर जरूर मिल चुक, चुका होगा या मिलेगा। थोड़ा भावुक किस्म के भी ये जातक हैं, काफ़ी इमोशनल भी है। और देखिएगा चंद्रमा बहुत खूबसूरत और गद्दी नुमा है, इमोशनल बहुत ज़्यादा होती है, नाजुक हृदय के होंगे। दूसरी बात है, ऐसे लोग ना थोड़ा अनुशासन में रहना पसंद करते हैं, तहजीब पसंद होते हैं, अच्छे सलीके से अपना जीवन जीना आप लोगों को बहुत अच्छा लगता है। पैसे कम भी हो तो बहुत अच्छे से रह लेते हैं। दूसरा, दिखावा भी करते हैं, क्योंकि सनलाइन बहुत पुष्ट अवस्था में है तो इसके गुण बहुत ज़्यादा व्यक्ति में आ जाते हैं। अच्छे से पहनना, अच्छे से अपनी पर्सनालिटी पर ध्यान देना, अपने आप को मेंटेन रखना, बहुत सुंदर दिखना, सजना संवरना, फैशन के प्रति रुचि, नई चीज़ों के प्रति रुझान, परिवार के प्रति समर्पण की भावना, परिवार का साथ, ये सारी चीज़ें आपके साथ जुड़ी हुई है।
और ये व्यक्ति को बहुत ज़्यादा प्रखर बना लेती है। और अगर हम बात करते हैं ग्रहों की, तो ये अंगूठा है, इसके नीचे के भाग को हम शुक्र पर्वत कहते हैं। और देखिए बहुत खूबसूरत है, आपका चेहरा भी बहुत सुंदर होगा, एक आकर्षण लिए हुए होगा जो सबको अपनी तरफ आकर्षित करता है। वर्टिकल लाइनें भी हैं, अपने काम के प्रति जुझारूपन। थोड़ा सा वर्तमान में मानसिक परेशानी भी दे रहा है, बहुत ज़्यादा मेहनत और कठिनाई के बाद भी थोड़ा अभाव की स्थिति भी दे रहा है, सोचते भी बहुत ज़्यादा है, पर भौतिक सुख सुविधाएं भी बहुत अच्छी मिलेंगी, परिवार का भरपूर साथ मिलेगा। देखिए क्या होता है शुक्र। हम आपकी हथेली का विश्लेषण कर रहे हैं, साथ में इसके महत्व को भी बता रहे हैं कि ये ग्रह क्या है, ये अंगूठे के नीचे वाला, इसको ज्योतिष में आचार्य कहा जाता है, गुरु भी कहा जाता है, क्योंकि हमारी पौराणिक जो मान्यता है उसके अनुसार ये शुक्र जी दैत्यों के गुरु हैं। निश्चित तौर से इनके अंदर एजुकेशन की क्वालिटी है, निश्चित तौर से इनके अंदर गुरु होने की सामर्थ्य है। और शुक्र जो है हमारे जीवन काल में, चाहे हथेली में हो चाहे पत्रिका में हो, सलाह देने का कार्य करता है, इसीलिए ज्योतिष में इसे गुरु कहते हैं। दूसरा, आपके जीवन में जैसा भी सुख हो, अच्छा हो बुरा हो, जैसा भी हो ना, इसके पीछे यही शुक्र होता है, क्योंकि सुख का कारक ही शुक्र होता है। चाहे वो शारीरिक सुख हो चाहे वो मानसिक सुख हो, बिना शुक्र के पुष्ट हुए, या पत्रिका में कहें कि पत्रिका में भी पुष्ट होना चाहिए, बुलंद दिखाई दे रहा हो हथेली में, तो जीवन में जो है सुख आता है। और तीसरी बात है वैवाहिक सुख। शुक्र को जो है कलत्र कारक कहते हैं, मैरिटल लाइफ का मालिक मानते हैं। आपकी हथेली में शुक्र जो है पुष्ट अवस्था में दिखाई पड़ रहा है ना, बहुत सुंदर दिखाई पड़ रहा है, तेज लिए हुए दिखाई पड़ रहा है, आप भी बहुत तेजमय होंगे, बहुत शानदार व्यक्तित्व के मालिक होंगे, अलग से चमक रखता है ऐसा व्यक्ति, लालिमा लिए हुए बेहतर है आपका शुक्र। आपके पास ग्लैमर जरूर होगा, चमक होगी, नाम और यश होगा, चकाचौंध रहेंगे। चालीसवें वर्ष से जो है भौतिक सुख संपदा लग्जरियस देगा। आपके आदत होती है बढ़िया घड़ी पहनना, बढ़िया पेन रखना, अच्छे जूते पहनना, अच्छे से रहना, अपनों को मेंटेन रखना, सजना संवारना, ये जो टेंडेंसी है ये इसी शुक्र से पैदा होती है, क्योंकि ये हमें क्या करता है, ग्लैमर को अट्रैक्ट करता है।
अगर शुक्र जो है, शुक्र जो है खराब स्थिति में है तो व्यक्ति को कई रोग लग जाते हैं, मानसिक रूप से छत बिछत हो जाता है, कुछ नहीं कर पाता जीवन में। तो इसलिए आपके जीवन का शुक्र बहुत सुंदर है, आपका ये ग्रह बहुत सुंदर है। मंगल को देखिए, मंगल भी बहुत सुंदर है आपका। मगर एक चीज यहाँ पे दिखाई दे रही है, अगर ये फोटो है, अगर ये अलग सा है तो ठीक है, दो चीज़ें हो सकती हैं। एक तो इस तरह से अगर दिखाई दे रहा है कट का निशान है तो यकीन मानिएगा कोर्ट कचहरी के मामले से दूर रहे, कोर्ट कचहरी का मामला बना सकता है। ये पूरी पिक्चर नहीं आ रही मेरे ख्याल से, तो इसमें जो है स्टार का चिन्ह है, यदि स्टार का चिन्ह है तो भवन भूमि संबंधी लाभ बहुत सुंदर मिलेगा आपका। यकीन मानिए, जितनी मेहनत और लगन से काम करोगे, ये ऊर्जा का भी कारक है। और नौ ग्रहों में सेनापति इसे कहते हैं, ये सेनापति भी है, पराक्रम को दिखाता आपका, बहुत सुंदर पराक्रम है। अगर स्टार है तो भूमि भवन का लाभ मिलेगा। अगर कट का निशान है केवल तो थोड़ा संभल के रहेगा, क्योंकि ये चिड़चिड़ापन क्रोधी स्वभाव भी देगा आपको। छोटी छोटी बातों पे भी बहुत तेज गुस्सा आएगा, क्षण भंगुर हो जाएगा आपका मन, तो थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। अगर स्टार है, मैं तो जहाँ तक सोच रहा हूँ कि स्टार है ये, तो भूमि भवन का बहुत सुंदर लाभ आपको मिलने जा रहा है, क्योंकि आपकी मंगल रेखा भी बहुत सुंदर है, पावरफुल रेखा है, बहुत सुंदर ये धन भी देती है। भाग्य रेखा जब पूर्ण अवस्था में बहुत सुंदर, बीच में कटे नहीं, कहीं पे छूटे नहीं, कोई रेखाएं ना काटे, तो यकीन मानिएगा अचानक सफलता देगी ये बयालीसवें वर्ष में, अचानक सफलता, बहुत बड़ी सफलता। चाहे आपका बिजनेस हो उसमें एकदम उछाल आ जाएगा। मगर अभी थोड़ा सा संघर्ष है, थोड़ा सा कंफ्यूजन है, थोड़ा सा मानसिक परेशानी है। पैसा आ रहा है, बहुत सुंदर आ रहा है, मगर बच नहीं पा रहा, थोड़ा अड़चन पैदा हो रही है, थोड़ा खर्चे ज़्यादा हो रहे हैं। मगर ये जो है चालीसवें वर्ष से देखिएगा बहुत सुंदर जीवन रहने वाला है, बहुत सुंदर। हाँ, संघर्ष रहेगा क्योंकि आप बहुत ज़्यादा मेहनत करोगे तभी सफलता की प्राप्ति होगी। भगवान शंकर माँ पार्वती का आशीष ले, न जन्म पत्री दिखाने की जरूरत पड़ेगी, न हथेली दिखाने की जरूरत पड़ेगी। और ऐसा सुंदर व्यक्तित्व रहेगा कि अगर राजनीति में भी आना चाहे तो राजनीति में भी जो है बहुत अच्छा भाग्योदय होगा। किसी धार्मिक पद पे आना चाहे तो वहाँ भी सिलेक्शन होगा। एक पब्लिक फिगर जिसको कहते हैं, एक आदर्श जिसको कहते हैं, वो बन के रहेंगे। जीवन रेखा पे चलते हैं, बहुत सुंदर जीवन रेखा इस तरह से निकल रही है। जीवन में निरंतर प्रगति है और कहीं ना कहीं आप देखिएगा कि परिवार के प्रति समर्पण है और एक रेखा यूं निकल रही है। तो देखिएगा आप विदेश यात्रा के भी योग बन रही है। ये पैतृक संपत्ति का योग जो है इस तरह से रेखा जा रही छोटी सी और ये बना रही है। और दूसरा 2020 की अगर बात करें तो पहले जो भी गलतियां की होंगी अगर कोई, तो उन गलतियों को ठीक करने में और अपने को इम्प्रूव करने में जो है सारा ध्यान आपका रहेगा। इस साल आप अपने को बेहतर तरीके से इम्प्रूव करेंगे। माइंड रेखा अगर आपकी देखा जाए तो बहुत सुंदर है, चंद्रमा पे आ रहे, चंद्रमा के गुण आ रहे हैं और चंद्रमा हमारा कल्पनाओं का ग्रह है। क्रिएटिव होंगे, किसी न किसी आर्ट में, किसी न किसी कला में, किसी न किसी संगीत में मन डूबा रहेगा। ऐसे लोग कभी हृदय के भी होते हैं क्योंकि इनका बृहस्पति बहुत बुलंद दिखाई पड़ रहा है। लंबी और हवाई यात्रा का मौका मिलेगा, हो सकता विदेश का मौका भी मिल जाए। अगर आप देखोगे आपकी हृदय रेखा भी बहुत सुंदर है, पर थोड़ा इसमें मंगल के गुण कहीं ना कहीं आ जा आ रहे हैं, तो दाम्पत्य जीवन के में थोड़ा अनबन रह सकती है, उस ओर थोड़ा ध्यान दीजिएगा क्योंकि मंगल के गुण जब भी आते हैं व्यक्ति थोड़ा लड़ाई झगड़ा, घर में कलह वगैरह की थोड़ा स्थिति बन जाती है। वैसे बृहस्पति के गुण हैं तो दृढ़ निश्चयी है, आदर्शवादी व्यक्तित्व है, एक धार्मिक भावना भी आपके अंदर ओतप्रोत मात्रा में भरी हुई है। धन संपत्ति की बात करते हैं तो वैसे ये चल रही है बत्तीस वर्षों के बाद बहुत सुंदर जो है धन संपत्ति में वृद्धि करेगी। और आपकी ये रेखा जो आकृति है पैंतीस वर्षों के बाद, मगर यहाँ पे थोड़ा अड़चन है तो चालीसवें वर्ष से बहुत सुंदर जो है आपका जीवन रहने वाला है। अगर हम देखें तो एक जो है बयालीसवें वर्ष में और एक जो है पचासवें वर्ष में थोड़ा राहु की स्थिति थोड़ा सा आपको कष्ट देगी, मानसिक परेशानी का सामना थोड़ा करना पड़ेगा और कहीं ना कहीं धन हानि होने की भी गुंजाइश है, थोड़ा राहु से बच के आपको रहना पड़ेगा। बहुत सुंदर उपाय देंगे, करके रहेगा। और एक रेखा यहाँ से अगर ये जा रही बुध को तो निश्चित मानिएगा ढाई तीन साल में जो है व्यापार में, केवल व्यापार में, नौकरी में नहीं, केवल व्यापार में अचानक धन की प्राप्ति करवाएगी। राहु अच्छा भी होता है, बुरा भी होता है, हर किसी की हथेली में बुरा नहीं होता। दस परसेंट लोगों को वो जो है चमका लेता है। इधर से भी अगर ये जारी है तो ये आपको कहीं ना कहीं जो है प्रसिद्धि देगी, पर अभी नहीं, चालीस इकचालीस बयालीसवें साल में। और भगवान नारायण की अगर ये इस तरह से आ रही है तो भगवान नारायण की बहुत कृपा है। अच्छे रास्ते पे चलते हैं, अच्छा काम करते हैं ऐसे लोग, तो निश्चित ही इन लोगों को बहुत बड़ा फायदा होता है। दूसरी बात, जैसे जैसे जो है आप जो है मेच्योर होते जाते हैं, वाक सिद्धि की भी ऐसे लोगों को प्राप्ति होती है।
अगर हम आपका बृहस्पति देखते हैं, बुलंद अवस्था में दिखाई पड़ रहा है बृहस्पति। मान प्रतिष्ठा बहुत सुंदर रहेंगी, स्वयं भी उन्नति करेंगे। जो आपके संसर्ग में आएगा उसको, उसे भी आप उन्नति करने में सहायता प्रदान करेंगे, सहयोगी होंगे, स्वाभिमानी होंगे, विद्वान होंगे, न्याय करने वाले होंगे और सबसे बड़ी बात है अपनी बातों का निर्वहन करने वाले परोपकारी जरूर होंगे। और देखा जाए तो धार्मिक भावनाएं आपके अंदर बड़ी मात्रा में दिखाई पड़ रही है और सलाह देने की क्षमता आपके अंदर बहुत सुंदर है और ऐसी वाणी है कि सबको अपनी तरफ मोह ले, इस तरह का होने वाला है अभी नहीं। और थोड़ा कहीं ना कहीं जो है शनि पर्वत पे इस तरह का चिन्ह जो बन रहे हैं वो बता रहा है कि रहस्यमय विद्याओं की ओर, चाहे आप आ, देखेंगे ज्योतिष है, तंत्र है या कोई खोज है जो प्रतिष्ठित क्षेत्रों में हो, क्योंकि बृहस्पति का जो है प्रभाव पड़ रहा है उस क्षेत्र की ओर आपका रुझान होगा और भविष्य में आप खोज भी कर सकते हैं और उसी में जो है अपनी प्रगति भी कर सकते हैं। अभी वर्तमान में चाहे आप बिजनेस में हो चाहे नौकरी में हो, थोड़ी सी अड़चन पैदा कर रहा है और कम से कम दो ढाई साल तक ये जो है अपना प्रभाव रखेगा। बहुत सुंदर उपाय दूंगा। हिम्मती स्वभाव है, यश और प्रसिद्धि पाने की इच्छा है और जो है गद्दी तो जरूर मिलेगी। सूर्य का पर्वत भी बहुत सुंदर है और सूर्य रेखा गद्दी दिलाने वाली रेखा है। इसको ठीक करिएगा, इनको ठीक करिएगा, इनका उपाय दूंगा। बहुत ज़्यादा प्रसिद्धि मिलेगी जीवन में, बहुत बड़ा कारोबार जो है विकसित करेगी ये और व्यक्ति को बहुत सुंदर रखता है। अगर ये लंबवत खड़ी है, व्यक्ति ऐसा काम करने की सोचता है जिससे लोग सदैव उसको याद रखें, अपने मानस पटल पे याद रखें और बहुत बड़ा व्यापारी ऐसा व्यक्ति होता है। व्यापार के गुण बहुत ज़्यादा आते हैं और ऐसा व्यक्ति का व्यक्तित्व तो बहुत आकर्षित वाला होता है, आकर्षण वाला व्यक्तित्व होता है। यहाँ पे थोड़ा देख रहा हूँ मैं, लगता है मुझे एक मछली का चिन्ह जो है यहाँ पे बन रहा है, बिल्कुल बन रहा है। देखो, बुध पर्वत पर अगर मछली का चिन्ह बनता है तो ये पैसा नहीं देता है, ये जो आपका व्यापार है उस व्यापार में वृद्धि करवाता है, उसको फैलाता है, ठीक है ना। और ऐसे में व्यक्ति हर कार्य को योजनाबद्ध तरीके से करता है और उसका जो कम्युनिकेशन स्किल्स होता है उसमें जो है ये फायदा करता है, उसको बढ़ाता है। आपका बुध बहुत सुंदर है, बहुत ही बढ़िया है बुध। उन्नत अवस्था में भौतिक सुख सुविधाएं भी ये आपके जीवन में बहुत अच्छा रखेगा। ऊपरी मंगल देखें तो बहुत सुंदर है, साहसी होंगे, निडर होंगे दृढ़ता और संतुलन होगा। जीवन में कैसी भी परिस्थिति आ जाए, कैसा भी जीवन चले, घबराएंगे नहीं। हर परिस्थिति को जो है हंसते हंसते झेलने की कोशिश करेंगे, मन अडिग रहेगा और उन परिस्थितियों से निपटने का सॉल्यूशन ढूंढेंगे। पराक्रम बहुत अच्छा है, निडरता है जीवन में और जो एनर्जी है वो बहुत सुंदर है और कहीं ना कहीं जो है भूमि भवन वाहन का जो है लाभ जो है यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि प्राप्त होगा। अगर हम बात करते हैं खूबसूरत ग्रह का, तो आपका चंद्रमा बड़ा खूबसूरत दिख रहा है। आप भी बहुत खूबसूरत होंगे और खूबसूरत नहीं, खूबसूरत सोच के मालिक भी होंगे। छल कपट से बहुत दूर रहने वाले होंगे और हर परिस्थिति से निपटने में माहिर होंगे। देखिए, चंद्रमा जो है ज्योतिष का और हमारे जीवन का सबसे महत्वपूर्ण ग्रह है। चंद्रमा के बारे में ज्योतिष की पुस्तकें कहती हैं, चंद्रमा मनसो जायतः, चंद्रमा मन का मालिक है, मन का अधिपति है और जो मानव है उसका निर्माण ही मन से हुआ है। जो मन का अवयव है वह है मानव, मन का ही तो पार्ट है मानव। इसीलिए मानव के जीवन में चंद्रमा का बहुत बड़ा महत्व है, बहुत बड़ा रोल है, बहुत बड़ा भूमिका है। चंद्रमा इतना महत्वपूर्ण है कि आपके शरीर में सत्तर परसेंट जल है और पृथ्वी पर दो तिहाई पानी। चंद्रमा इन सबको जो है प्रभावित करता है, यानी आपके शरीर में, आपके जीवन में सत्तर परसेंट मामलों पर चंद्रमा का अधिकार है और चंद्रमा सत्तर परसेंट जीवन को बदलने की ताकत रखता है। आपका मन बहुत सुंदर रहेगा। मन की जीत तो जीत और मन की हार तो हार, ठीक है ना। तो मन आपका बहुत दृढ़ रहेगा, हमेशा पॉजिटिव सोचेंगे, कुछ करने की सोचेंगे, व्यक्तित्व को बढ़ाने की सोचेंगे, अच्छी अच्छी योजनाएं जीवन में बनेंगी, अच्छे कल्पना करेंगे अपने जीवन के लिए। और ऐसे लोग जो है किसी न किसी आर्ट में, किसी न किसी कला में जो है हमेशा अपने मन को डूबा रहते हैं और बहुत कलात्मक, बहुत क्रिएटिव होते हैं ऐसे लोग, आप जैसे लोग। देखिए, हथेली में अगर देखा जाए, हथेली का आकार देखा जाए तो वैसे भी दार्शनिक विचारधारा के हैं, बहुत सुंदर है। अंगूठा से लेके, उंगलियों से लेके, हथेली से लेके, उनसे बनने वाले चिन्हों से लेके एक बहुत सुंदर व्यक्तित्व को कहीं ना कहीं जो है निखार रहा है। और आने वाला समय बता रहा है कि पीछे जो कुछ हुआ वो हुआ, जैसा भी रहा जीवन वो रहा, चाहे आपने संघर्ष किया, चाहे आपके दुख आई, तकलीफें आई, चाहे बहुत अच्छा जीवन जिया नहीं जिया, कैसा भी रहा, मगर आने वाले चालीस से बयालीसवें साल में उसके बाद जो जीवन है वो निरंतर चलने वाला है, अपने को इम्प्रूव करके चलेंगे और जो जीवन में धन धान्य से संपूर्ण रहेंगे, परिवार का भी साथ मिलेगा, दाम्पत्य जीवन भी बहुत अच्छा रखने वाला है परिवार में। और अगर देखा जाए तो बहुत सुंदर है ये भी, भौतिक सुख सुविधाएं भी बहुत सुंदर रहेंगी, दाम्पत्य जीवन में वृद्धि होगा, बच्चों का सुख मिलेगा और धन धान्य और अपनी मकान और अपने वाहन का निश्चित तौर पे सुख इस हथेली में है। धन का सुख है, मगर अभी जो चल रही है कम से कम दो वर्षों तक थोड़ा सा हल्के रूप में संघर्ष, चाहे धन के मामले में हो चाहे काम के मामले में हो, मगर उसके बाद गद्दी पावरफुल रेखा, यश की प्राप्ति, काम में विस्तार निश्चित तौर पे है। और मंगल रेखा तो है ही, अपने उद्देश्य को हर हाल में पूरा करते हैं, दूसरों का सहयोग ऐसे लोगों को बहुत अच्छा मिलता है। अगर मैं कहूँ तो ये एक ऐसी रेखा है जो व्यक्ति को जमीन से उठा के आसमान में बिठा देती है, जीरो से व्यक्ति टॉप लेवल तक पहुंच जाता है। अगर बात करें तो मैंने आपकी पूरी हथेली का कलर, आकृति, अंगूठे, अंगूठे में बनने वाला चिन्ह, आपका हर ग्रह, आपकी उंगलियां, आपकी लकीरें, उसमें बनने वाला चिन्ह, सबका जो है आपका मणिबंध, उसमें बनने वाली चिन्ह, सबका अवलोकन करके, सबका एनालिसिस करके आपको समझा दिया है। उसके बाद भी अगर कुछ रहता है मुझे व्हाट्सअप ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि जितना आपकी हथेली में आया है, जितना मैंने देखा है, जिस तरह से मैंने बहुत फ़ोटो आपसे मंगाई है, उसके बाद जो है मुझे ये एक फ़ोटो अच्छी लगी तो इससे मैं जो है जितना आकलन इसमें था वो करके आपको दे दिया है। कुछ क्वेश्चन बाकी रह जाते हैं, व्हाट्सअप करिएगा, उनका मैं जो है आपको लिख करके दे दूंगा। साथ में कुछ उपाय भेज रहा हूँ, ज़रूर करिएगा, जीवन बदलने में आपको सहायता प्राप्त होगी।
तो एक छोटा सा विश्लेषण था। अगर आपको भी अपनी हथेली का विश्लेषण करवाना है तो दिए गए नंबर पे आप फ़ोन कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं। हाँ, जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।